तो अब हम आज के टॉपिक पे चलते हैं और वो है शांति। ये वर्ड ही गलत मैंने यूज कर दिया क्योंकि शांति तो हमको होती नहीं है। हम तो इस पृथ्वी पर आते हैं क्या अनुभव करने के लिए? अशांति को अनुभव करने के लिए। शांति से तो हम आते ही हैं। जब हम ऊर्जा में होते हैं तो चारों तरफ शांति ही शांति होती है, सिवाय शांति के और कुछ होता ही नहीं है। तो क्या होता है, हमारा दिल भर जाता है उस शांति से और हम कहते हैं ये क्या है, कोई एक्शन ही नहीं है, कोई मूवी तो दिखनी चाहिए, कुछ हो, कुछ ऊपर नीचे, कुछ सस्पेंस बने, कुछ ऊपर नीचे मूवी की स्टोरी आगे बढ़े, तो वो तो कुछ होता नहीं है। हम शांति में बैठे हुए होते हैं। तो इस वजह से इस तरीके से हम आ जाते हैं उसके बाद अशांति में, अपनी अशांति को महसूस करने के लिए, देखने के लिए कि अशांति है क्या। क्यों हम अशांति को महसूस करना चाहते हैं? क्योंकि जब हमको एक बार पता चलता है कि अशांति क्या है तो हमारे मन में शांति के लिए कदर बढ़ जाती है। नहीं तो हम शांति में बैठे हुए होते हैं, भयंकर बोरिंग होती है शांति। शांति में कुछ होता ही नहीं है, ना कुछ एकदम एक्शन होता है, ना कोई नजर आता है, सब एनर्जी सब एक ही है, ये ये तेरा है, ये मेरा है, जहां से सारी की सारी महाभारत शुरू होती है कि ये तेरा है मेरा है, वो सब एनर्जी में हमको फील नहीं होता। तो उसको फील करने के लिए और शांति की वैल्यू को ज्यादा बढ़ाने के लिए हम यहाँ पे पृथ्वी पर आते हैं। और यहाँ पे आते ही क्या करने शुरू कर देते हैं, जैसे ही थोड़ी सी समझ आती है और हम अशांति को लेना और लेना, पाना और पाना शुरू कर देते हैं। कैसे? हम छोटे ही होते हैं तो अगर हम आराम से बैठे हुए हैं, किसी चीज की जरूरत नहीं है, उस वक्त तो है हमारे पास शांति। और उसके बाद माँ थोड़ी देर के लिए इधर उधर चली गई, ओहो भयंकर अशांति मन में कि छोड़ के चले गए कि क्या हो गया। क्यों ऐसा? क्योंकि हम अशांति को महसूस करने के लिए आए हैं। हम चार दिन के अंदर ही वहां पे वो अटैचमेंट बना लेते हैं एक माँ के साथ कि ये जो माँ है ये चली जाएगी तो बहुत ही बुरा हो जाएगा। तो हम जो कुछ भी लेने के लिए पृथ्वी पे आए हैं, हम वेट नहीं करते, हम तो उसको चौथे दिन से ही शुरू हो जाते हैं, उसको धीरे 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 उसको लेना। तो हम सबसे पहले अटैचमेंट बनाते हैं माँ बाप या जो कुछ भी हमें सामने दिखता है उसके साथ हम अपनी अटैचमेंट बनानी शुरू हो जाती है। हम अपने मन में चार दिन का बच्चा अपेक्षा शुरू करना शुरू कर देता है कि चार दिन के अंदर अंदर ही नहीं, ये माँ तो मेरे ही पास होनी चाहिए, इस माँ के ऊपर सिर्फ मेरा ही अधिकार है। तो कहीं पे भी माँ गायब हुई नहीं कि मन के अंदर अशांति शुरू हो जाती है।
फिर हम थोड़े से बड़े होते हैं, फिर उसके बाद आसपास देखते हैं कि अरे प्यार तो बढ़ रहा है। अगर आसपास में भाई बहन हैं तो फिर ये भी समझ में आना शुरू हो जाता है कि प्यार बढ़ रहा है। तो मन में थोड़े और अशांति के कारण, और फिर होड़ लगती है कि प्यार ज्यादा कैसे मिले। तो जो प्रेम है उसको पाने के लिए मन में अशांति शुरू हो जाती है। तो प्रेम है कुछ भी चीज को पाने के लिए, उसको कुछ मिला, भाई को कुछ मिला, बहन को कुछ मिला, उस सबको पाने के लिए हमको चाहिए, हमको चाहिए, चाहिए, चाहिए। तो जैसे ही चाह थोड़ी सी भी बढ़ती है तो चाह अपने साथ क्या लेके आती है? अशांति। तो अशांति लेके आ जाती है हमारे लिए चाह। उसके बाद क्या होता है? उसके बाद हमको भेजा जाता है स्कूल। क्यों भेजा जाता है? अरे तुम अकेले ही थोड़ी हो, जाओ थोड़े और अभाव में आओ। तो हम जाते हैं स्कूल और वहां पे दिखना शुरू होता है कि अरे वहां पे तो और भी लोग हैं, और अब सबको चाहिए होता है टीचर का अटेंशन, टीचर से प्रेम चाहिए होता है सबको। तो पहले तो कहाँ तीन लोगों के बीच में ऐसे एकदम द्वंद्व चल रहा था, शांति और अशांति के बीच का। अब वो द्वंद्व थोड़ा और बड़ा हो जाता है, अब वो लड़ाई जो है वो थोड़ी सी और बड़ी हो जाती है, क्योंकि अब 30-40 बच्चों के बीच में आपको भी टीचर का ही अटेंशन चाहिए, उसका ही प्रेम चाहिए। तो और क्या बढ़ती है? अशांति। तो ऐसे करते करते उसके बाद हमको दिखता है कि अच्छा अगर हमारे एग्जाम में अच्छे मार्क्स आए तो हमें यहाँ पे ज्यादा भाव मिलता है, टीचर से ज्यादा प्रेम मिलता है, माँ बाप से ज्यादा प्रेम मिलता है। तो फिर क्या शुरू होती है? होड़। होड़ शुरू होती है आसपास जो भी है उनसे ज्यादा, उनसे ज्यादा लाने की। तो जब ज्यादा और ज्यादा का खेल शुरू होता है तो मन में और क्या भरता चला जाता है? अशांति और अशांति। तो क्यों हम ये सब शुरू करते हैं? क्योंकि हम आए ही इन सब चीजों के अनुभव के लिए थे। जब हमारे ये सारे अशांति के, और फिर आप, आप सब तो जानते ही हैं कि करते करते शुरुआत से एक माँ का अटेंशन पाने के लिए, एक माँ की मुस्कान देखने के लिए, उसके बाद फिर थोड़ा और आगे बढ़ते हैं टीचर की मुस्कान देखने के लिए, उसके बाद तो हमको दिखता है कि नहीं, हमें तो पूरा, हमें और चाहिए, हमें और अटेंशन चाहिए, हमें और प्रेम चाहिए, और हमें अभाव ही अभाव महसूस होता रहता है हर चीज का। अगर मेरे पास ये नहीं है, हम जब बचपन से छोटे से शुरू से बड़े हो रहे होते हैं तो मेरे पास नहीं है और उसके पास है, तो उससे मेरे मन में क्या आएगा? अशांति। और हमें कोई ना कोई ऐसा मिलता ही चला जाता है जिसके पास की ज़्यादा होता है, ताकि हम और मन के अंदर होड़ लगा सकें और दुख महसूस कर सकें और अशांति महसूस कर सकें। तो ये जो लेने की लेने की और लेने की होड़ है, उससे हमको मिलती चली जाती है अशांति और उसके बाद एक दिन आ ही जाता है। एक दिन आता है जब हमको पता चलने लगता है कि अरे, ये जो दरवाज़ा है जिसमें हम बाहर की तरफ़ खोल रहे थे, वो उसके ऊपर लिखा हुआ था पूरे टाइम पे पुल, उसको अंदर की तरफ़ खोलना था और हम देख ही नहीं रहे थे और हम दरवाजे पे धक्के पे धक्के मारे जा रहे थे और उसको खोलने की कोशिश कर रहे थे कि और मिले और मिले। लेकिन जो मिलना था वो सारा की सारा हमें अंदर की तरफ़ ही मिलना था। और जब ऐसा हमको समझ में आने लगता है तो धीरे धीरे ये जो हमने सारा की सारा चाह का, जो पूरा की पूरा बोझा उठा के रखा है, जिसका पिछले हफ़्ते जबकि हमारा टॉपिक था समर्पण तो मैंने आप सबको वो कविता भी सुनाई थी और बतलाया भी था कि जो बोझा है हमने अपने कंधे पे कितनी ही सदियों से उठा रखा है कि ये भी चाहिए, वो भी चाहिए। जब वो चाह खत्म होने लगती है तो हमको समझ में आता है कि अरे, इसका रास्ता कितना ही आसान है, वापस से शांति तक पहुँचने का रास्ता जो है वो मन के भीतर की तरफ़ है, अंदर की तरफ़ है। उसमें और लाने और लाने से हमारा काम नहीं होगा। जो ये चाह है, इसी को हमको अर्पण कर देना है। इस चाह को ही हमको सरेंडर कर देना है और हम करना शुरू कर देते हैं उस वक्त पर कैंडल। और कैंडल करने से क्या होता है? कैंडल करने से हम, जैसे कि हमने पिछली बार समझा कि कैंडल करने से सचमुच में हम कर क्या रहे हैं? हम अपने सारे दुखों का, सारी चाहों का, अपनी उदासी का, अपने गुस्से का, इन सब चीज़ों का हम उसको जो है हम समर्पण कर रहे हैं और ऐसी किसी सृष्टि को या किसी अपने इष्ट को, किसी देव को हम समर्पण कर रहे हैं क्योंकि वो हमारे लिए था ही नहीं। वो बोझा जो था वो हमको उठाना था ही नहीं, वो तो हमेशा हमको समर्पण कर देना था। लेकिन हम भूल गए उस वक्त कि ये बोझा जो है वो हमारे लिए नहीं है। जब हम ऐसी चीजें भूल जाते हैं तो क्या होता है, मैंने बोझा उठाया गुस्से का, जो मैंने बोझा उठाया अपने कंधे पर गुस्से का और उसको कैंडल नहीं किया, तो सामने मेरे क्या बनेगा, मेरे सामने क्या और बनेगा? चार और पात्र खड़े हो जाएँगे मुझे मेरा ही गुस्सा दिखाने के लिए बार बार, और मुझे लगेगा कि नहीं ये मैं तो गुस्सा करता ही नहीं, लेकिन ये जो सामने से ये जो लोग आके खड़े हो गए, इन्होंने मेरे को गुस्सा दिलाया।
अरे कोई आपको गुस्सा दिला ही नहीं सकता जो आप उसको अपने घड़े में भर के ना बैठे हो। ये तो ऐसे हो गया कि आपने टीवी के ऊपर कोई चैनल खरीद नहीं रखा और आप कह रहे हैं कि अरे मेरे टीवी पे सोनी क्यों दिख रहा है, मैंने तो सोनी टीवी का चैनल खरीद ही नहीं रखा है, ये मेरे चैनल पे क्यों दिख रहा है? अरे वो दिख ही नहीं सकता अगर आपने उस चैनल पे सब्सक्राइब ना किया हो तो। तो इसलिए गुस्सा जो है वो चैनल जो है वो आपके अंदर अगर है तभी आपको कोई बाहर वाला आदमी गुस्सा दिखला सकता है। तो काम बार-बार हमारा एक ही आ जाता है कि चैनल को बदलें। तो चैनल जो है, चैनल तो चलते ही रहेंगे। जो ऐसा नहीं है कि सोनी टीवी जो है अगर आपने सब्सक्राइब करना बंद कर दिया तो सोनी टीवी की जो वेव्स हैं वो आपके आसपास नहीं आएँगी। आएँगी, आपके पास हो सकता है कि चार लोगों ने उस सोनी टीवी को सब्सक्राइब करके रखा हो। तो अगर सोनी टीवी का आपने खरीद के रखा है तो आपको दिखेगा, और जिस वक्त आप उसका सब्सक्रिप्शन छोड़ देंगे तो आपको दिखना वो बंद हो जाएगा। इसका मतलब ये नहीं है कि आपके आसपास वालों को दिखना बंद हो जाएगा, लेकिन जब आप देखेंगे कि वो लोग सोनी टीवी देख रहे हैं तो आपका दिल ही नहीं करेगा कि आप वो, वो वाला चैनल उठा के देखें। तो जब आपने गुस्से के चैनल से अनसब्सक्राइब कर दिया और आपके अंदर अब गुस्से का चैनल रह ही नहीं गया, तो आसपास आपके चार लोग जो है ना वो बैठ के झगड़ेंगे भी, तो आप उनको बैठ के देख के और उस नाटक के अंदर खुद नहीं कूदेंगे, अपने विचारों के साथ आप कूदेंगे ही नहीं उसके अंदर। आप तो बैठ के और देखेंगे कि अच्छा नाटक चल रहा है, टीवी चल रहा है, ये लोग कोई तो चैनल देख रहे हैं, मेरे को उस चैनल में देखने में कोई इंटरेस्ट है ही नहीं। तो जब आपको वो इंटरेस्ट नहीं रहता तो वो चैनल जो है वो आपके काम का नहीं रहता। और इसीलिए मैं सिखाती हूँ कि आप वो वाला चैनल छोड़ के और अपनी मर्जी के चैनल के अंदर क्यों नहीं ट्यूनिंग कर जाते। I see a couple of messages chat pe. Even when they are trying, we are trying for keeping peace, there are elements around us which create disturbances for us. How to tackle such situation? One reason which I felt people are trying to pull you down, how to maintain peace inside and tackle. वाह, क्वेश्चन तो अभी पढ़ रही हूँ और उसका जवाब मैंने अभी-अभी दिया कि अगर जो आपके मन में अशांति है तो ही बाहर कोई आपको अशांति दिखला पाएगा। जो आप ऑलरेडी अपने मन को शांत कर चुके हैं, और शांत करने के बहुत आसान से तरीके हैं। एक ही सवाल खुद को पूछना है, हमेशा सवाल एक ही है, चार सवाल हैं ही नहीं। सवाल सिर्फ ये है कि अगर मेरे सामने कुछ हो रहा है तो उससे मेरे मन में क्या हो रहा है।
मेरे मन में क्या हो रहा है। जो आसपास लोग गुस्सा कर रहे हैं और आपको नीचे खींच रहे हैं, तो आपके मन में क्या हो रहा है, जो इमोशन आपके मन में हो रहा है उसको कैंडल करना है। जो इमोशन वो आप लोगों को दिखला रहे हैं उसको कैंडल करना है। कैंडल करिए और मीनल की एनर्जी में ज्यादा बैठिए, क्योंकि जो अशांति अगर आपके पास होती ही नहीं तो मजाल है कि कोई भी आपको ऊबड़ खाबड़ नीचे कर पाता, नहीं कर सकते वो लोग आपको, अगर आपने अपने चैनल में से वो निकाल के और ऑलरेडी पूरा की पूरा रिलीज कर चुके हैं तो। तो काम हमेशा खुद पर ही है और ये जो शांति है वो खुद को ही बनानी है। क्या होता है इससे? शांति जो है वो कोई एक इमोशन नहीं है। शांति जो है वो हम फील नहीं करते हैं। शांति तो जो है वो खालीपन है, जो सब कुछ निकालने के बाद जो घड़ा खाली होने लगता है, तो वो जो जगह के अं-, जो जगह है जिसमें घड़े के अंदर हम मीनल की एनर्जी भर रहे हैं, तो वो जो खाली जगह है उसको हम शांति कहते हैं। घड़ा जो है वो अगर एकदम खाली हो जाए तो अभी तो मैं आपको क्या कहती हूँ ना, मैं अभी आपको कहती हूँ कि कम से कम भी तो मीनल की एनर्जी लेके अशांति को निकालिए, गुस्से को निकालिए, अपने दुखों को निकालिए, अपने नाराजगी को निकालिए, अपने रिजेक्शन को निकालिए और खुद के प्रति प्रेम भरिए अंदर, खुद के प्रति प्रेम भरिए मन के अंदर। उससे क्या होगा? उससे आपको और ज्यादा सुख और ज्यादा मस्ती महसूस होगी। हाँ, फिर एक टाइम ये भी आएगा कि वो जो सुख और मस्ती है उसको आप देखेंगे और बोलेंगे ये भी तो भी क्या, और ये भी नहीं तो भी क्या, तो आपको फर्क ही नहीं पड़ेगा, आपका काम सिर्फ बहने का ही रह जाएगा। हमारे पास तीन स्टेजेस होती हैं। एक तो है अनअवेयर, सुप्त अवस्था, जिसके अंदर के हम सोए पड़े हैं, ये उसने ये कर दिया, वो वो कर रहा है, मैं तो आराम से बैठी हुई थी और उसने मेरे जीवन में आग लगा दी। वो जो उंगली जो बाहर की तरफ है वो है हमारी सोई हुई अवस्था। हम सोए हुए हैं, हमें पता ही नहीं है कि सारा की सारा काम जो है वो हम खुद पर ही है। और काम भी बहुत आसान सा है, कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है। काम सिर्फ यह है कि एक सवाल खुद से दिन में सौ बार पूछना है कि मुझे क्या महसूस हो रहा है, मुझे क्या महसूस हो रहा है, और जो कुछ भी महसूस हो रहा है उसको कैंडल के अंदर आहुति देते चले जाना है। जो हम वो करना शुरू कर दें, तो हम इमीडिएटली उस सोई हुई अवस्था में से हम जंप मार जाते हैं अवेयरनेस में, चेतन होने में। हम फिर अपने अपने प्रति चेतन हो जाते हैं, हमको नजर आने लग जाता है कि अरे ये हमारी ही एनर्जी है जो कि सारा की सारा खेल खेल रही है हमारे सामने। तो हम उस टाइम पे चलना शुरू कर देते हैं अपनी एनर्जी को बदलने के लिए। जो नहीं पसंद आ रहा है, गुस्सा नहीं पसंद आ रहा है तो गुस्से को करते हैं रिलीज और भर लेते हैं और मीनल की एनर्जी। जो दुख नहीं पसंद आ रहा, दुख को करते हैं रिलीज और भर लेते हैं मीनल की एनर्जी जो कि घूमती है मस्ती में। और उसके बाद एक स्टेज आती है जबकि हम ये काम करना भी छोड़ देते हैं क्योंकि घड़ा पूरा खाली हो गया। उसको कहते हैं नग्न अवस्था। जैसे कि हम आए थे, जब हम आए थे तो जैसे थे, खाली थे और उसके बाद भरना शुरू किया। लेकिन जब हम आए थे तो हमारे दिमाग में कुछ नहीं चल रहा था, हम खाली बैठे हुए थे और हम कुछ भी नहीं देख रहे थे, ना कल की चिंता थी और ना पिछले का समझ में आ रहा था उस मिनट। तो जब हम उस अवस्था में होते हैं, लेकिन इस बार अवेयरनेस में जब हम उस अवस्था में पहुँचते हैं तो उसको कहेंगे वापस से नग्न अवस्था कि हम वो ऑब्जर्वर भी नहीं रहे, वो जो कि देखता है, वो जो दृष्टा है, जो कि देख रहा है कि अरे मैं अभी बुरा फील कर रहा हूँ। तो जब हम दृष्टा भी नहीं रहते तो वो भी एक अवस्था आती है जबकि हमारा घड़ा जो है वो एकदम खाली हो जाता है और फिर हम पूरे टाइम उसी मस्ती में ही डोलते हैं। तो वो जो अवस्था है वो अपने आप से आएगी हमको कि हम उस अवस्था में जल्दी कैसे आए। तो ये जल्दी भी निकाल के और कैंडल कर देनी है, क्योंकि जल्दी और लेट तो कुछ है ही नहीं। जिसको जब आना है वो आ जाएँगे। हम सामने वाले को देखते हैं, अरे मुझे तो ये सब समझ में आ चुका है, ये सामने वाले को कब समझ में आएगा, वो तो बेवकूफ की बेवकूफ ही रह गया, वो तो गधा ही रह गया, उसको मैं समझा पाती तो ये मेन मेन काम तो मेरा वो था। नहीं, हमारा मेन काम हमेशा अपने ऊपर ही है। हमारा मेन काम बाहर दौड़ दौड़ के कोई काम करना है ही नहीं। हमारा काम जो है वो मन की एनर्जी चेंज करना है। और जब हम वो एनर्जी चेंज करेंगे, जिस मिनट में हम वो एनर्जी चेंज करेंगे, हमारे मन में अपने आप से आ जाएगी शांति। हम यहाँ पे बैठे हुए थे लड़ाई और झगड़े के बीच में, हमने अपनी एनर्जी चेंज की, हम यहाँ पे आ गए शांति में। ये जो हमारे आसपास महाभारत चल रही है वो चल ही नहीं सकती अगर हम यहाँ पे आ गए तो।
हम यहाँ पे आएँगे, वो महाभारत धीरे धीरे यहाँ से बिखरना शुरू हो जाएगी और जो कुछ भी अब जो रिज़ल्ट आएगा, वो रिज़ल्ट यहाँ पे आएगा। हमको अपनी एनर्जी यहाँ पे बना के रखनी है। हम इस एनर्जी को वापस लेके आए यहाँ पर, ये वाली एनर्जी यहाँ पे गायब हो जाएगी और वापस से जो रिज़ल्ट है वो आएगा यहाँ पर। ये मिनट मिनट का खेला है। आप ऐसे ना समझें कि आपने एक बार अगर आज पूरे दिन बैठ के अगर आपने एनर्जी को ऐसे ऊपर ही रखा तो आपके पास पूरे दिन, चार दिन, पच्चीस दिन, चार महीने ऐसे ही हैं। नहीं, जैसे ही हम नो, रोज के रोज हमको नहाना पड़ता है तो ये जो कैंडल मैं सिखलाती हूँ वो है कैंडल करने का, क्योंकि कैंडल जो है वो हमारी विचारों की शुद्धि है। जो कैंडल करने को मैं बतलाती हूँ कि रोज नहाइए, कैंडल को आप रोज मत करिए, नहीं, कैंडल को तो आप मिनट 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 में करिए, क्योंकि गंदगी जो बाहर की है वो तो क्या ही इकट्ठी होती होगी उतनी जितनी कि हम विचारों के अंदर बार बार डर लेके आते हैं, हम गिल्ट लेके आते हैं, ग्लानि लेके आते हैं, हम बार बार ये करते ही रहते हैं। अभी इतना हम काम करेंगे कि अरे you know पैसे जो है वो कोई बात नहीं, आए तो भी क्या, जाए तो भी क्या, और सामने वाला हमसे चार रुपए मांग लेगा और हम इमीडिएटली वापस से पैसों के उस गोल घेरे के अंदर फंस जाएँगे। तो इसलिए जैसे जैसे फंसे, नहाने का तरीका सिर्फ एक ही, शांति में आने का तरीका बार बार सिर्फ एक ही, मुझे क्या महसूस हो रहा है और वो जो कुछ भी महसूस हो रहा है उसको लेकर और स्वाहा। तो स्वाहा जो है वो हम बहुत प्रेम से करते हैं, ऑलमोस्ट ऐसे जैसे कि हम ईश्वर को जब आहुति आहुति देते हैं, हम यज्ञ में बैठते हैं और वो पंडित जी हमको कहते हैं कि ये लीजिए, ये आप करिए इसको स्वाहा, तो हम ऐसे स्वाहा नहीं करते कि अरे जाओ जल्दी जाओ जल्दी जाओ। मैंने देखा कि कई लोग अपने डरों को ऐसे ही स्वाहा करते हैं कि नहीं नहीं तुम जाओ, मुझे वापस नहीं चाहिए, इसको रख लो, तुम इसको रख लो, अरे ईश्वर तुम इसको रख लो, मुझे चाहिए ही नहीं। नहीं, आहुति का मतलब वो नहीं है, क्योंकि हम इस वक्त पे भी क्या कर रहे हैं, अगर हम ऐसा कर रहे हैं तो हम डरों से डर रहे हैं, हम डर से भी डर रहे हैं, हम बाकी सारे डर निकाल के और अपने अंदर डरों का डर पैदा कर रहे हैं, तो वो भी नहीं करना है। हमने एक अनुभव कर लिया, हमने अपने मन में अनुभव किया डर का, वो अनुभव जो है सिर्फ एक मात्र अनुभव है, वो पूरा हो गया। जिस वक्त पे पूरा हो गया तो ठीक है, अगली बार आएगा भी तो भी क्या, हमको तरीका समझ में आ चुका है कि उसको निकालना कैसे है।
तो हमको डरना ही क्या कि डर आ जाएगा तो हमको वापस से नहीं चाहिए। अरे नहीं, जो वापस से आ जाएगा तो एक मिनट के अंदर उसको देख कर और फिर से कैंडल कर देंगे। हमको अब तरीका नजर आ गया है। तरीके में सिर्फ दो बहुत प्यारी प्यारी सी आसान आसान सी चीजें हैं। सिर्फ ये कि पहले तो हम कैंडल करेंगे और वो भी बड़े प्रेम से कि आपने हमें आज तक ये रास्ता दिखाया, अब हम दूसरा रास्ता चुनते हैं। रास्ता चुनना अब मेरे हाथ में है, अब मैं कभी भी चुन सकती हूँ। कैसे मेरे हाथ में है? मैं आज डर की फ्रीक्वेंसी से उठकर और अब जाके मैं मीनल की एनर्जी में बैठती हूँ। तो वो चार लाइनें कि मैं मीनल की एनर्जी में हूँ, मैं मीनल से एनर्जी लेती हूँ, लेता हूँ और मैं मीनल ही हूँ। ये आप लाइनें बार-बार दोहराइए और कहीं पर भी अगर आप किसी कश्मकश में फंस जाते हैं तब तो जरूर ही दोहराइए, क्योंकि कश्मकश माने क्या? ये यहाँ की एनर्जी, आप इस एनर्जी के अंदर पक्का ही उसके नीचे, अगर आपको किसी पे गुस्सा आ रहा है तो आप गुस्से के नीचे जाके देखिए कि अरे वो आदमी इतना इडियट है, उसने मेरा ये काम नहीं किया, वो नहीं किया। तो एक प्रश्न और पूछ लीजिए कि नहीं किया तो क्या? अरे नहीं किया तो पूरा बिजनेस ठप हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। आपने जो सारे के सारे नतीजे अपने सिर में बैठा रखे हैं वो क्या हैं? वो आपके डर हैं। इन डरों का आपको करना क्या है? उन डरों को आपको आहुति देनी है और उसके बाद आपकी एनर्जी यहाँ से उठ के यहाँ पे जब आ जाएगी और ये सारे के सारे जो डर हैं वो आप उनको डालना शुरू करेंगे तो अगला जो आपका रिजल्ट है वो कहाँ से आएगा? वो इस शांति से, वो इस निडरता से। जब हम निडर होते हैं ना, हमको किसी चीज का डर नहीं होता, तो मन में एकदम से शांति आ जाती है, सारे के सारे डर हवा। तो जब ये वाली फ्रीक्वेंसी हो जाती है तो फिर ये जो रिजल्ट है वो भी यहीं से आएगा। लेकिन मान लीजिए आप सोच रहे हैं आप यहाँ बैठे हुए हैं और रिजल्ट यहाँ से आता ही जा रहा है, तो समझ जाइए कि काम अभी बाकी है, डरों को देखना अभी और बाकी है, इसी वजह से ये रिजल्ट जो है वो शिफ्ट नहीं हुआ है। अरे रिजल्ट क्यों नहीं शिफ्ट हो रहा, रिजल्ट क्यों नहीं शिफ्ट हो रहा? रिजल्ट के ऊपर नजर नहीं लगानी है, खुद को खाली करने पे नजर लगानी है। पूरे टाइम हमारी जो आंखें हैं कि मैं और खाली हो जाऊं, मैं और खाली हो जाऊं, थोड़ा और डरों को डाल दूं, थोड़ा और चिंताओं से मुक्त हो जाऊं, हमारे को अपने घड़े को खाली करने पे हमेशा नजर रखनी है।
Any more questions? So life is a thriller movie. Oh yes, life is a thriller movie. पूरी की पूरी महाभारत मल्टी स्टारर महाभारत है। सब कुछ है, एक्शन है, ड्रामा है, कॉमेडी है, सस्पेंस है, सब कुछ तो है और वो हमारी लाइफ में है। और हम अपनी लाइफ के, अपने, अपनी महाभारत के हम जो हैं वो एक्टर डायरेक्ट, पहले तो सिर्फ एक्टर होते हैं, लेकिन जब हम देखना शुरू कर देते हैं और खुद को खाली शुरू करना, करना शुरू कर देते हैं तो हम साथ में बनने शुरू हो जाते हैं डायरेक्टर। लेकिन हम अपने जीवन के अंदर तो अपने डायरेक्टर बन, बन सकते हैं, लेकिन सामने वाला जो है उसके डायरेक्टर नहीं बन सकते। उसकी पूरी, पूरी की पूरी मल्टी स्टारर चालू है और उसके अंदर तुम्हारा भी कोई रोल है, है कोई रोल, तुम उसके अंदर बैठे हुए हो और उसके लिए कोई रोल निभा रहे हो, तुम उसके अंदर अपना रोल जो है खत्म नहीं कर सकते। तुम सिर्फ अनकंडीशनली बिना किसी शर्त के वो रोल कर सकते हो। लेकिन वो बिना किसी शर्त वाला रोल कब आएगा? जब तुम उस रोल के साथ जो अटैचमेंट है तुम्हारी उसको छोड़ दोगे। हम सारे रोल्स के साथ अटैचमेंट बना के बैठ जाते हैं। मैं तो माँ का रोल निभा रही हूँ तो बस पूरा की पूरा, वो कौन सी थी हमारे जमाने में एक होती थी निरूपा रॉय, वो हर एक जगह माँ बन के आती थी ऐसे एकदम रोती गाती हुई। तो वो जो रोल है कि नहीं माँ है, पूरे टाइम सैक्रिफाइस करना है, बच्चों के लिए सब कुछ दे देना है, ना तो कोई बच्चा और ना तो कोई माँ, वो आए हैं तुम्हारे पास अपनी एनर्जी लेके और हम उस रोल के अंदर ही घुसे चले जाते हैं। तो रोल जो है उसके साथ अपना अटैचमेंट छोड़ना है और जो एनर्जी है उनकी एनर्जी, जब हम एनर्जी के अंदर उनको अनकंडीशनल लव कि तू चाहे जो कुछ भी करे, क्योंकि अब तो मुझे मालूम है तू अपने एनर्जी के हिसाब से चल रहा है और मैं अपने एनर्जी के हिसाब से, तो चल तेरे से जुड़ा हुआ मेरा जितना भी दुख था मैं उसको आज खाली करती हूँ। जब हम किसी से जुड़े हुए दुख को खाली करते हैं, जब हम अपने बंधन को खाली करते हैं, तभी हम उनको अनकंडीशनल लव दे पाते हैं जो कि बिना किसी अटैचमेंट के है। तुम जैसे भी हो मैं तुमसे प्रेम करता हूँ, तुम जैसे भी हो मैं तुमसे प्रेम करती हूँ। ये जो है इसको कहते हैं डिटैचमेंट। ये जो प्रेम है ये असली प्रेम कि तुम प्रेम ही करते रहो और सामने से तुमको कोई उम्मीद ही ना हो, सामने से तुमने सब चीजों से, सारे के सारे रिजल्ट से अपने आप को डिटैच कर लिया, तभी तुम किसी को भी प्रेम दे पाते हो। तो जब हम उस तरीके का प्रेम दे पाते हैं, इसका मतलब कि हमारा मन अंदर से खाली होता चला जाता है और हमारे मन में क्या भरती है? शांति। जब मेरे मन में शांति तो मुझे बाहर से क्या मिलेगा? शांति ही शांति। फिर एक ऐसा समय आएगा कि शांति की भी परवाह नहीं रहेगी, लेकिन जब जब वो समय आएगा तब की और बात है। अभी तो आप अपने मन से अशांति को खाली करिए और उसके बाद आगे चलेंगे।
अशांति को रोकने के संघर्ष में एक अशांति की परत और नजर आती है। शांति और अशांति में फर्क तो बस करता है तुम्हारा तर्क। ये ही है स्वर्ग, ये है नर्क, बस इसमें से निकल के रास्ते पे दो कदम चल, आ मेरे साथ सिर्फ देख। सही बात, लेकिन जो वो जो स्टेज है ना जिसमें शांति और अशांति दोनों में फर्क नजर ही ना आए, उसे कहते हैं नग्न अवस्था, जिसको कि नाम दिया पिछले वेबिनार में मणि ने कि जब तुम एकदम ही खाली हो जाओ तो उसके बाद जो आए वो ही सही। लेकिन जब पहले का स्टेप, स्टेप जो है, पहले का स्टेप, आज अगर मैं आपको बोलूं कि शांति अशांति में कोई फर्क नहीं है और आप तो अशांति में बैठे रहिए, तो आप में से कुछ लोग एकदम से डर के और बोलेंगे कि इसके, इस औरत के पास तो कोई रास्ता है ही नहीं, ये तो बकवास करती है। तो इस वजह से आज मैं आपको नहीं बोलती कि आप अशांति में ही बैठे रहो, आज मैं आपको बोलती हूँ कि कैंडल करो और दे दो अपनी अशांति। एक वो समय जब आएगा जब आपको समझ में आएगा कि यही स्वर्ग और यही नर्क, जो कि अमलान ने अभी अभी गाइडेंस में लिखा, तो सही है। वो जब समय आएगा तो आपको अपने आप से पता भी चलेगा कि अब आपके लिए उस महाभारत में बैठना मुश्किल नहीं, तो आप महाभारत में बीच में खड़े हुए हो जाएंगे कृष्ण। और अभी हम बने रहते हैं अर्जुन, जिसको सब दिखता रहता है कि अरे आसपास तो भाई हैं, बंधु हैं, परिवारजन हैं, ऐसे कैसे होगा, ये क्यों हो रहा है, वगैरह वगैरह। तो जो सारे के सारे हम अभी इस वक्त रहते हैं सवालों की फ्रीक्वेंसी में, ये है सवालों की फ्रीक्वेंसी और जवाबों की फ्रीक्वेंसी जो होती है वो उसके अंदर आने के लिए आप गाइडेंस लेंगे, आप मेरी एनर्जी में बैठेंगे तो अपने आप धीरे-धीरे आप इस एनर्जी को टच करेंगे। जब जब आप टच करेंगे तो आपके पास जवाब आने शुरू होंगे। तो मैं पहले कहती हूँ कि आप जवाबों को इमीडिएटली करना मत शुरू करिए। अगर जवाबों के अंदर कुछ भी आ जाए कि, अ, ये दे दो और उसको वो दे दो, तो आप दीजिए मत, क्योंकि आप यहाँ पे बैठ के जो भी दे रहे हैं तो उसके अंदर आपके बहुत सारे डर शामिल रहेंगे। आपका काम पहले गाइडेंस में भी अगर कुछ ऐसे करने को आता है तो गाइडेंस को भी देख जाइए और उसके अंदर से अगर आपको गाइडेंस को सुन के ही डर लग रहा है तो पहले उस डर को ही खाली करिए और गाइडेंस को पढ़ते ही रहिए। आप पढ़ते रहेंगे, पढ़ते रहेंगे, पढ़ते रहेंगे, सिर्फ पढ़ना है, काम बहुत आसान है। जो अगर आपके पास गाइडेंस आ गई, और जैसे लोग होते हैं, मैं सबको सिखाती हूँ कि रोज बैठ के जर्नलिंग करके और गाइडेंस लो, लेकिन मान लो कि आपके पास रोज गाइडेंस नहीं आती, लेकिन एक दिन आपके पास कोई भी गाइडेंस आ गई और मन में आपके उसको गाइडेंस को लेके ही बहुत डर भी आ गया, तो आप क्या करेंगे, पहले तो उस डर को खाली करेंगे और उसके बाद उस गाइडेंस को बार-बार पढ़ेंगे। रोज की जो गाइडेंस है वो भी यही करती है कि आपको इस फ्रीक्वेंसी तक लेके जाती है और उसके अंदर हमारा इंटरेस्ट बना रहता है। लेकिन अगर एक ही गाइडेंस है और आगे उसको बाद गाइडेंस नहीं आ रही है तो उसी गाइडेंस को सौ बार पढ़िए। काम जो गाइडेंस की फ्रीक्वेंसी है वो यही है। रोज गाइडेंस अगर आप नहीं ले पा रहे, नहीं हो रहा, तो भी जो पुरानी गाइडेंस है उसी को आप बार बार पढ़ते रहिए, उसकी फ्रीक्वेंसी वही है। आप कैंडल करिए और गाइडेंस करिए, और गाइडेंस नहीं कर पा रहे तो कम से कम ये सवाल, सिर्फ ये सवाल कि जो मुझे महसूस हो रहा है, अभी जो मुझे महसूस हो रहा है उसको, उसमें मुझे क्या पता चल रहा है, मेरे को अभी महसूस हो रहा है, उससे मुझे क्या नजर आ रहा है। सवाल वही कि मुझे जो महसूस हो रहा है उससे मुझे अपने इमोशन के बारे में क्या पता चल रहा है। और अगर गाइडेंस नहीं आती और इमोशन पता चल जाता है कि मुझे दुख हो रहा है, बस वही गाइडेंस है। गाइडेंस है कि दुख हो रहा है, अब दुख को हमको निकालना है भर भर के। अगर हमको गाइडेंस आ जाए कि लंबी चौड़ी कि अब इसके साथ ये करो वो करो, तो वो भी आज करना जरूरी नहीं है। सिर्फ गाइडेंस को पढ़िए, बार बार पढ़िए, आपको धीरे धीरे उसी गाइडेंस के अंदर से बहुत सी परतें खुल खुल के नजर आती चली जाएंगी। और एक दिन आप जब उसी फ्रीक्वेंसी में बैठे होंगे तो आपको पता भी चल जाएगा कि गाइडेंस आपको क्या समझाने की कोशिश कर रही थी। उसके बाद आप वो एक्शन लें तो उसका जो, उसकी जो फ्रीक्वेंसी है जिस पे गाइडेंस आई थी, जब आप वहां पे आके एक्शन लेंगे तो आपके लिए उसका जो नतीजा होगा वो एकदम अलग होगा। तो रोज अपनी गाइडेंस में बैठिए, और अगर गाइडेंस में नहीं बैठ पा रहे तो कम से कम अपना घड़ा तो खाली करिए, और उसके अलावा साथ में मीनल की फ्रीक्वेंसी में ट्यूनिंग करते रहिए। That is my answer for everyone. मैं कहती हूँ भाई फ्री में बांट रही हूँ, खुले से बांट रही हूँ, और जो लोग करते चले जाते हैं उनको इतनी जल्दी अपनी एनर्जी चेंज होती नजर आती है। कुछ लोग जो मेरे पास तीस दिन पहले, तीस दिन के प्रोग्राम में आए और वो करते हैं, उन लोगों की तो शक्लें ही बदली हुई हैं, और इतना ही मुझे मजा आता है उनकी शक्लें देख के, क्योंकि जो सोच है उसका पूरा की पूरा नजरिया बदल चुका है। तो सामने से मिरेकल होते ही चले जाते हैं। वैसे ऐसा नहीं है कि मिरेकल पहले नहीं हो रहे थे, लेकिन जो मिरेकल अब होते हैं तो नजर भी आ जाते हैं कि ये देखो, ये जो छोटी सी बात है उसमें कितना बड़ा मिरेकल है। तो अब हमारी जो मिरेकल की परिभाषा है वो भी बदल जाती है। Kindly explain a little on how to tune into your frequency. मेरी जो फ्रीक्वेंसी है, मेरा एक चैनल है MPFY M P F Y fun M P F Y fun उस पर आप जाइए, उस पर आपको बहुत सारे वीडियोस मिलेंगे, लेकिन उसके अंदर एक तेरह मिनट का वीडियो है इंग्लिश में और एक आई थिंक पंद्रह मिनट का ऑडियो है, ऑडियो, वीडियो भी नहीं है, ऑडियो है हिंदी और अंग्रेजी में, उसका नाम ही यही है tune into the frequency of Meenal. तो आप वहाँ पे जाके और उस वीडियो को दिन में चार बार सुनिए, उसको वो मेडिटेशन है दस मिनट का, उसको आप बार बार करिए। और जब जब आप करेंगे, जब आपका मेडिटेशन खत्म हो जाए, जब वो तेरह मिनट खत्म हो जाए, उस वक्त आप पूरी तरीके से ट्यून्ड होते हैं मीनल की एनर्जी में। तो उस वक्त सिर्फ यही एक सवाल पूछिए, अगर आपको कोई सवाल पूछना है तो ये नहीं कि ये प्रॉब्लम कब खत्म होगी, वो प्रॉब्लम कब खत्म होगी। ये तो प्रॉब्लम के हिसाब से जब हम चलते हैं तो वो हमारे लिए अशांति का सबसे बड़ा आ, कारण है। हम क्या है ना, हम अपने अंदर शांति नहीं लाना चाहते, हम प्रॉब्लम सॉल्वर्स हैं। हम हर बार ना किसी ना किसी प्रॉब्लम को ही सॉल्व करना चाहते हैं। मेरे पास इतने सारे लोग आते हैं कि मेरे को धन की प्रॉब्लम है, मेरे को इसकी प्रॉब्लम है। मैं उनको बड़ा वाला पिक्चर दिखाना चाहती हूँ कि भाई ये प्रॉब्लम यहाँ से क्रिएट हो रही है, उनको इंटरेस्ट नहीं है, उनको जो उस वक्त की प्रॉब्लम है वो ही सॉल्व करनी है। और उसके बाद क्या होगा, एनर्जी खाली नहीं करेंगे, एक तरह की प्रॉब्लम खत्म होगी, दूसरी तरह की प्रॉब्लम जो है वो शुरू हो जाएगी और वहीं से महाभारत चलता ही रहेगा। तो जो हम हम चाहते हैं कि वो प्रॉब्लम्स ही आनी बंद हो जाएं, तो उसके लिए हमको अपनी एनर्जी चेंज करनी पड़ेगी। तो इसी वजह से मैं सिखलाती हूँ कि आप मेरी एनर्जी के अंदर ट्यूनिंग करिए, और अगर क्वेश्चन पूछना है तो सिर्फ यूनिवर्स को एक ही क्वेश्चन पूछिए। जिस वक्त पे वो खत्म होती है मेडिटेशन, तो एक ही क्वेश्चन पूछिए कि मुझे इस वक्त कौन से इमोशन पे ध्यान देके और उसको रिलीज करना है, मुझे इस वक्त क्या रिलीज करना है, कौन सा मेरा इमोशन है, मुझे क्या महसूस हो रहा है, उसको मुझे क्या रिलीज करना है। एक सवाल बस, कोई और सवाल नहीं है। यहाँ पे क्यों आ रहा है, मेरा ये नुकसान क्यों हो रहा है, वो मुझे क्या कुछ मत पे जाइए, सिर्फ इस वक्त अपने ऊपर, अपने इमोशन के ऊपर, अपने भावनाओं पे ध्यान लगाइए कि मुझे अपने घड़े में से इस वक्त अभी क्या खाली करने का है, और उसको खाली करना शुरू करिए। खाली करने का तरीका भी मैं सिखलाती हूँ, मैंने लंबे तरीके से सिखलाया हुआ है। मेरा एक वेबिनार है एंजाइटी एंड डिप्रेशन पे, तो वो भी आपको M P F Y fun पे मिलेगा। अंग्रेजी में भी है, हिंदी में भी है। उसके अंदर मैंने कैंडल प्रोसेस को थोड़ा ज्यादा अच्छे से समझाया हुआ है, लेकिन अदरवाइज पॉजिटिविटी प्रोसेस करके हिंदी और अंग्रेज़ी, वो भी दोनों की दोनों मेरे वीडियोस हैं दो दो मिनट के। तो आप उनको करके और आप कैंडल को समझ सकते हैं कि कैंडल को करना कैसे है। और जैसा कि मैंने अभी बतलाया, डर के डर नहीं निकालना, हमें उसको बहुत ही आराम से, जैसे कि ऑलमोस्ट उनको ऑनर करते हुए कि आज तक की यात्रा हमारी आपके साथ थी और कैसे कैसे हम अपने प्यारे जिनके साथ हमने बहुत देर तक चल लिए तो कैसे हम अपने दोस्तों को विदा करते हैं और वापस अगर वो आ भी जाएँ तो उनके साथ सुखी होके और हम उनको वापस से एक बार देख जाते हैं और फिर से बाय बाय कर देते हैं, फिर से कर देते हैं, लेकिन डर के नहीं करते। तो हमको डरना अब किसी भी चीज से नहीं है, रास्ता जो है वो पूरा की पूरा हमारा सिर्फ प्रेम का है, हमको अपने डरों को भी प्रेम से ही विदा करना है। तो I hope कि आपको समझ में आया होगा कि काम हमारा, इसको जाने देती हूँ, इसको जाने देती हूँ, उससे उससे हट जाती हूँ, उससे उससे चिंता हटा लेती हूँ और चिंता को कैंडल में चिंता चिंता नहीं आ जाए कहीं दोबारा से। तो ये सब करके हमको नहीं, बहुत ही शांति से, बहुत ही प्रेम से, क्योंकि क्या है ना, अंत में तो हम सभी शिव हैं, तो शिव तो दोनों ही चीज है, शांति भी और अशांति भी। तो अगर हमने किसी भी भावना को रिजेक्ट कर दिया और उसको एक्सेप्ट नहीं किया तो हम अपने ही शिव होने को नहीं पहचान पाए। तो इस वजह से हमको अपनी सारी भावनाओं को ऑनर करके, लेकिन क्योंकि मैं शिव हूं तो अब मैं चॉइस करती हूँ। अब ये चॉइस भी मेरे ही हाथ में है कि मुझे क्या एक्सपीरियंस करना है और क्या नहीं एक्सपीरियंस करना। अब मैं डर में नहीं, अब मैं निडर में बैठूंगी। तो ये जो ये जो हमारी समझ है, ये जब हमारी एनर्जी के अंदर हमारी फ्रीक्वेंसी यहाँ पे होती है तो हमें अपने आप से ही पता चलने चल, चल, चलने लग जाता है। अरे चार लाइन आई थी और उन चार लाइनों को ही मैंने बहुत लंबा चौड़ा पढ़ के समझाया आपको, स्पेशली कि जब हम पैदा होते हैं और तब से कैसे हम अशांति को लेना शुरू करते हैं। पैदा हुए, छिन गई शांति, कभी भूख कभी प्यास, कभी गर्मी, माँ के आंचल की आस, बिछड़ जाने की अशांति, ना मिलने की अशांति, दूसरों को तुमसे ज्यादा मिलने की अशांति, प्रेम मिलने पर भी अशांति और ना मिलने पर तो अशांति ही, धन की अशांति, निर्धन की अशांति, पालने पा जाने पर पा जाने पर खो जाने की अशांति, खुद को भी ढूंढने की अशांति और खुद को खो दो खुद को खो देने पर अशांति ही अशांति। थी ही कब तुम्हारे पास शांति, दिन रात सिर्फ अशांति ही अशांति। क्योंकि हमने अशांति को ही महसूस करने के लिए जो हमने ये जीवन लिया और अब आ गए हम इस मोड़ पर कि वापस से हम शांति को पाना शुरू कर दें। तो चलिए आज की चार मिनट की मेडिटेशन।
ओम मणि। तो अपने माथे पर, माथे पे यूँ थपथपाएँगे और माथे को थपथपा के मैं मीनल से एनर्जी लेता हूँ, मैं मीनल की एनर्जी में हूँ, मैं मीनल हूँ, मैं मीनल से एनर्जी लेता हूँ, मैं मीनल की एनर्जी में हूँ, मैं मीनल हूँ। और अभी थपथपाना बंद कर देंगे और एक लंबी गहरी सांस, ये मीनल की एनर्जी की सांस अभी आप लेंगे और सीधा अपने हृदय में झांकेंगे। इस वक्त आपके मन में सबसे ऊपर जो प्रश्न, जो भी प्रश्न आपके मन में, उसे अपने मन तक लेके आइए, अपने विचारों में बनाइए और वो उठा के और मुझे दे दीजिए, मुझे दे दीजिए। आपके सवालों के जवाब मेरे पास, इसलिए सवाल मुझे दीजिए, जवाब मुझसे आएँगे। और अब मीनल को देखिए, आप जिस भी तरीके से मीनल को समझ पाते हैं, मीनल को देखिए, शरीर में, एनर्जी में, रोशनी के रूप में, जो भी आपको समझ में आए, जैसे भी समझ में आए, मीनल को देखिए। और अब जो भी चिंताएँ आज आपने अपने मन में कर रखी हैं, कोई भी वो भाव जिससे मन में अशांति है, वो सारे के सारे उठा के और मीनल के हाथों में थमा दीजिए। एक भावों की पोटली है, ऐसे आपने मन में भाव डाल रखे हैं, उनकी पोटली बनाइए एक, उस पोटली को, उस गठरी को गांठ लगाइए। ये आपके डरों की, आपकी अशांति की, आपके गुस्से की, आपके दुखों की पोटली है। इस पोटली को अच्छे से गांठ लगाइए खुद पे विश्वास न होने की, खुद को प्रेम न दे पाने की। अगर ऐसी कोई भी भावनाएँ आप में हैं तो ये भी घोटली में, पोटली में डालेंगे और इस गठरी को गांठ लगाइए, खुलने न पाए। अच्छे से तीन चार बार गांठ लगाइए और दे दीजिए मीनल को। और अब एक लंबी सांस खींचिए। और मन में यही भाव, मैं सागर, मैं बूंद भी, ये पूरा सागर मेरा, ये बूंद भी मेरी, मैं सृष्टि, मैं एक भी, ये तन भी मेरा, ये सृष्टि भी, मैं एक कण, मैं पूरा ब्रह्मांड भी, मैं ही ब्रह्मांड, ये सारा ब्रह्मांड सिर्फ मेरा। छाती खोलिए और महसूस करिए। कैसे महसूस करेंगे? आज अगर आपका पूरा की पूरा ब्रह्मांड है तो आप कितना ही अपने आप को विराट समझेंगे। खुद को उस विराट रूप में देखिए, खुद को। आप ही पूरे ब्रह्मांड हैं, पूरी सृष्टि आप ही हैं, आप ही हैं, कर्ता धर्ता आप ही हैं। शिव आप हैं, ब्रह्म आप हैं, विष्णु आप हैं। खुद को इतने ही विराट रूप में देखिए। और अब देखिए मीनल को एक छोटी सी तितली के रूप में। एक तितली छोटी सी, बहुत ही छोटी सी, और बैठी वो आपके हृदय पे आके।
आप इतने विराट और मीनल इतनी छोटी, और वो मीनल भी आप ही और आप भी आप ही। वो तितली आपके हृदय पे बैठी और अब आप ही में विलीन हो गई, घुल गई वो आपके विराट रूप में। देखिए उस एनर्जी को अपने विराट रूप में घुलते हुए, अपने हृदय में घुलते हुए। और अब इस वक्त जो भी आप लोगों के संसार में आसपास अशांति बना रहे हैं, उन सब एक्टर्स को उनकी पात्रता के लिए बहुत बहुत शुक्राना। उनकी यही पात्रता आपको अपने इस विराट रूप तक लेके आई है। आपकी पूरी सृष्टि, आप पूरी सृष्टि, ये बोध करवाने के लिए किसी न किसी को आना जरूरी था। आपको शांति तक वापस पहुंचाने के लिए पहले आपका अशांत होना जरूरी था और वो पात्र बने आपकी अशांति के। बहुत बहुत शुक्राना उन सबको। और अब उनको जो भी आपकी लाइफ में अशांति लेके आ रहे हैं उनको देखिए एक एक करके, छोटी सी तितली जैसे कि मीनल ही, मीनल और उनमें फर्क ही कहाँ, वो भी मीनल, आप भी मीनल, और उनको बिठाइए अपने हृदय में वो तितली बना के, और देखिए वो भी आप ही में विलीन। ओम मणि।